सन्मान योग यक्त्रवेश जी सन्मान योग श्री मेंदर सिंग वेदी चेर्मेन अकाड़मी और दूसरे यहदेदार शायर सहबान और इस मजलस में विस्सा लेने और इसमें शामल होने वाले भाईयों और बेहनों दिल्ली की उर्दू अकाड़मी और पंजाबी अकाड़मी कोई साड़े तीन साल के ख्रीब हुआ यह बनी थी उस वकत मैं होम रिष्टर था तो मैंने यह कहा था कि दिल्ली हिंदोस्तान का चेहरा है अगर यह निकरता है तो हिंदोस्तान निकरा हुआ दिखाई देगा अगर नहीं निकरता तो हिंदोस्तान दिखाई मध्धम दिखाई देगा इनसान को पहचानने के लिए उसका चेहरा होता है और बाड़ी के दूसरे आंग जो हैं वो कुछ जानकारी तो देते हैं लेकिन पहचाना नहीं जाता अब पुलिस जब पकड़ लेती है किसी मुझ्लम को तो उसकी परेड कराते हैं के पहचानों इसको तो जब तक परेड नहीं हो जाती तो वो तब तक अपना मुँ ढग कर जाते हैं चुक्के मुँ के बगएर इनसान की आदत, रौनक और उसकी खुशाली नदर नहीं आती है हमारे कजाबी के एक शायर में लिखा है कि धन धर्ती बिचे दबी है, मस्तक परवान है इनसान के पास दोलत हो, आज कल तो बैइस बन गई, लेकिन वो प्राणे दमाने का था जब दोलत को जमीन में दबाया जाता है, कहता बेशक दोलत जमीन में दबाई हो लेकिन उसको मुलूम हो कि मेरे पास दोलत है तो उसके चेहरे पर मोटर भक्ती रहेगा वो रौन कमिट नहीं सकती इसी तरह दो चीज़ों पर से ही चेहरे पर रौन काती है या तो वो खुदा के साथ महब्बत करने वाला इंसान हो और उसके साथ एक होकर सारी इंसानियत को उसका नूर समझ कर खुश रह सकता हो और या उसके पास कोई और सहारा हो दुन्यावी सहारे भी खुशी देते हैं लेकिन वो अधूरी खुशी होती जबान दिल्ली में उर्दू पंजाबी और हिंडी तीन का होना तो वहाद जरूरी है लेकिन अग्रेजी के बगार गुशारा रही उसका होना भी जूरी है दुनिया भर के लोग यहां रहते हैं हमारे देश के दक्षिनी हिंदोस्तानी उत्री हिंदोस्तानी और पूर्वी हिंदोस्तानी यह सभी तरह के लोग यहां रहते हैं उनकी कल्चर उनकी जबान की उनती के लिए भी दिल्ली की अड्मिस्टेशन को उनका सहरा बनना चाहिए मगर ये तीन जबाने जो हैं उनके लिए तो हर मुम्किन कोशिश करनी चाहिए पार्टीशन के बाद दिल्ली में आकर जो ज्यादा से ज्यादा बसे हैं वो हैं पंजबी पुरानी दिल्ली की अबादी जब हिंदोस्तान अजाद हुआ तो 6-7 लाख के खिर थी अगर मह गल्पी नहीं करता तो 7 लाख से ज्यादा नहीं थी और नई दिल्ली की 1 लाख, 1 लाख के खिर थी मगर आज ये 70 लाख को हुच्ची है अबादी उसमें आए तो और भी हैं लोग लेकिन ज्यादा तर वो आए जो पाकिस्तान बनने के बाद पंजाब में सुमा नहीं सके सिंधियाँ के पास कोई जगे नहीं थी उनका सारा प्रांग पाकिस्तान में चला गया मगर उनको वापस आना पुरा सारे भारत में वो फहले हुए मगद दिल्ली में ज्यादा तरअबादी पंजाबी होगी पर पंजाबी कोई ऐसा काम ही होगा जो हिंदी ना समझ सकता हो और उर्दू बोलना सकता हो लिखना सकता हो लेकिन सरकार अगर किसी जबान को मचाना चाहती है तो वो कमजोर तो हो जाएगी मिट में सकता है उससे साथ मुहबत करने वाले उसको जिन्दा रखेंगे मैं दिल्ली के दिल्ली की आडिमिस्टेशन को बढाई देता हूँ कि उन्होंने ये दोनों एकाडमी बना दी है और सरकारी दफ्सरों में भी इसके लिए धीरे धीरे जगा बनाने की तरफ को सोचे आज का जो आज की जो मजलिस है मैंने कह सकता कि सिर्फ शायर ही होंगे नदम लिखने वाले और नसर लिखने वाले दोनों ही मजाया किसम के हो जाएं तो बहुत मज़ा आता है लोग बहुत हंसते हैं और आज आप हंसने के लिए आए हूँ तो मैं आपको इस संजीदगी में लगाए रखूँ यह अच्छा नहीं होगा क्यूंकि आज पहरों में सिर्फ दो वक्त ही हसो मगर हर वक्त मुस्कराना सीखो नफरत की तारीकी को खत्म करने के लिए चिराग ए मुहब्बत को जिलाना सीखो मैं इतने शब्दों के साथ इस मदल्स का अरम करता हूँ झाल